विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 के अध्याय दो भारतीय इतिहास के स्वर्णिम पृष्ठ पर चर्चा करेंगे। पाठ की शुरुआत से पहले मैं स्वामी विवेकानंद के कुछ कथनों को, जो हर विद्यार्थी के लिए बहुत आवश्यक है, उसको हमें अपने अंतर्मन में उतार लेना चाहिए। ध्यान से सुनिएगा और उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास कीजिएगा। पहला कथन, लक्ष्य निर्धारित करो और उसकी प्राप्ति के लिए जुट जाओ। दूसरा कथन, व्यक्ति स्वयं को जैसा मानता है वह जीवन में वैसा ही बनता है। अगर आप स्वयं को सफल मानोगे तो सफलता आपके कदम चूमेगी। तीसरा और बहुत महत्वपूर्ण कथन, उठो, जागो और अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए जुट जाओ। तब तक जुटे रहो जब तक आपका लक्ष्य प्राप्त नहीं हो जाए। तो आइए विद्यार्थियों, हम अपने पाठ्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। आज भारतीय इतिहास के स्वर्णिम पृष्ठों को अध्ययन करते हैं। हमारा मुख्य विषय आज मौर्य साम्राज्य की स्थापना से संबंधित रहेगा। मौर्य साम्राज्य के मुख्य संस्थापकों के बारे में रहेगा, जिसमें हम चन्द्रगुप्त मौर्य, बिन्दुसार और अशोक के ऊपर चर्चा करेंगे। प्रश्नों की श्रृंखला लेंगे, प्रश्नों के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। मौर्य साम्राज्य की स्थापना के साथ ही भारत के राजनीतिक एकीकरण एवं भारतवर्ष की वास्तविक संकल्पना दृष्टिगोचर होती है। मौर्य साम्राज्य के इतिहास के विषय में हमें विभिन्न स्रोतों से जानकारी मिलती है। अब हम इस स्रोतों के विषय में प्रश्न के माध्यम से आगे बढ़ते हैं। हमारा इस पाठ का पहला प्रश्न, मौर्य साम्राज्य की जानकारी के स्रोतों को बताइए। उत्तर, मौर्य साम्राज्य की जानकारी के मुख्य स्रोत निम्न प्रकार हैं। पुस्तक व लेखक दोनों का हम नाम साथ में लेंगे। पुस्तक अर्थशास्त्र, रचयिता हैं कौटिल्य या विष्णुगुप्त या चाणक्य, तीनों ही एक ही व्यक्ति के नाम है। दूसरी पुस्तक कथा सरितसागर, लेखक हैं सोमदेव। तीसरी पुस्तक मुद्रा राक्षस, लेखक हैं विशाख दत्त। चौथी पुस्तक बृहत कथा मंजरी और इसके लेखक हैं क्षेमेंद्र। पांचवी पुस्तक कल्पसूत्र और इसके लेखक हैं भद्रबाहु। विद्यार्थियों, ये कुछ पुस्तकें थी जो मौर्य साम्राज्य की हमें जानकारी देती है। इसके अतिरिक्त दीपवंश, महावंश टीका, स्ट्रेबो, प्लूटार्क, जस्टिन आदि यूनानी यात्री व फाह्यान, हवेनसांग, इत्सिंग जैसे चीनी यात्रियों के विवरण से भी हमें मौर्य साम्राज्य की जानकारी प्राप्त होती है। साथ ही कुछ अभिलेख हैं जिसमें रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख व अशोक के अभिलेख मौर्य काल के बारे में हमें जानकारी देते हैं। विद्यार्थियों, मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि मौर्य काल का जो समय रहा है वो 322 ईसा पूर्व से लेकर एक सौ पिचासी ईसा पूर्व तक रहा है। प्रश्नों की श्रृंखला आगे बढ़ाते हुए अब हम चन्द्रगुप्त मौर्य के बारे में अध्ययन करेंगे। हमारा प्रश्न दो, चन्द्रगुप्त मौर्य का शासनकाल कब से कब तक था? उत्तर, चन्द्रगुप्त मौर्य का शासनकाल 322 ईसा पूर्व से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व तक था।
अगला प्रश्न, चंद्रगुप्त के गुरु का नाम बताइए। उत्तर, चंद्रगुप्त के गुरु का नाम कौटिल्य या चाणक्य या विष्णुगुप्त है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, नंद वंश के अंतिम शासक का नाम बताइए जिसे चंद्रगुप्त ने पराजित कर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। उत्तर, नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद को हराकर 322 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। यहाँ मैं आपको जानकारी दे देता हूँ, चंद्रगुप्त ने अपने गुरु चाणक्य की सहायता से मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। चंद्रगुप्त ने चाणक्य के निर्देशन में ही सर्वप्रथम मगध के शासक धनानंद को पराजित किया और धीरे-धीरे संपूर्ण भारत पर साम्राज्य की स्थापना की। अगला प्रश्न, चंद्रगुप्त मौर्य की चंद्रगुप्त संज्ञा का प्राचीनतम अभिलेखीय साक्ष्य कहाँ से मिलता है? उत्तर, रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से। अगला प्रश्न, किस विद्वान का कथन है कि चंद्रगुप्त ने 6 लाख की सेना लेकर संपूर्ण भारत पर अधिकार कर लिया? विद्यार्थियों, बहुत महत्वपूर्ण कथन है। कथन कहा गया है प्लूटार्क द्वारा। विद्यार्थियों, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हम थोड़ा सा परिचय ले लेते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य ने उत्तर पश्चिमी भारत को सिकंदर के उत्तराधिकारियों से मुक्त कर, नंद वंश का उन्मूलन कर, सेल्यूकस को पराजित कर, संधि के लिए विवश करके जिस साम्राज्य की स्थापना की, उसकी सीमाएं उत्तर पश्चिम में ईरान की सीमा से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र तक फैली हुई थी। इस प्रकार हमें पता पड़ता है कि चंद्रगुप्त ने अपना साम्राज्य का विस्तार बहुत अधिक कर लिया था। प्रश्नों की कड़ी में प्रश्न नंबर सात, चंद्रगुप्त मौर्य व मैसिडोनिया के शासक सेल्यूकस के मध्य युद्ध कब हुआ? उत्तर, 305 ईसा पूर्व में युद्ध हुआ और युद्ध का परिणाम सेल्यूकस पराजित हुआ। प्रश्न नंबर आठ, चंद्रगुप्त मौर्य व सेल्यूकस के बीच हुई संधि की शर्तें बताइए। दोनों के बीच युद्ध हुआ और युद्ध के बाद संधि हुई। वो संधि की शर्तें बहुत महत्वपूर्ण हैं, वे निम्न प्रकार हैं। पहली शर्त, सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ अपनी पुत्री जिसका नाम हेलेना था का विवाह कर दिया। दूसरी शर्त, सेल्यूकस ने एरिया, अराकोसिया, जेड्रोसिया एवं पेरीपेमिसडाई के क्षेत्र चंद्रगुप्त को दहेज के रूप में, उपहार के रूप में प्रदान कर दिए। तीसरी शर्त, सेल्यूकस ने अपना एक राजदूत जिसका नाम मेगस्थनीज है को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा। इन तीनों शर्तों के साथ ही चौथी शर्त जो चंद्रगुप्त मौर्य की तरफ से थी, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को 500 हाथी उपहार में दिए।
विद्यार्थियों, अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ, मेगस्थनीज द्वारा रचित पुस्तक का नाम बताइए। उत्तर, इंडिका। प्रश्न नंबर दस, चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत की विजय की, इसके प्रमाण हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं? उत्तर, चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत की विजय प्राप्त की, इसके प्रमाण हमें तमिल ग्रंथों, दो मुख्य रूप से दो तमिल ग्रंथ हैं, पहला अहनामुरु तथा दूसरा मुरनानुरु। इसके अलावा अशोक के अभिलेखों से भी हमें ज्ञात होता है कि दक्षिण भारत पर चंद्रगुप्त मौर्य ने विजय प्राप्त की थी। प्रश्न नंबर ग्यारह, चंद्रगुप्त मौर्य ने किसके प्रभाव में जैन धर्म स्वीकार किया? उत्तर, जैन मुनि भद्रबाहु के प्रभाव में आकर चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म स्वीकार किया। अगला प्रश्न, चंद्रगुप्त मौर्य ने किस प्रकार अपने शरीर का त्याग किया? उत्तर, श्रवणबेलगोला, जो कि मैसूर कर्नाटक में है, स्थित चंद्रगिरी पहाड़ी पर करीब दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में उपवास के माध्यम से चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने शरीर का त्याग किया। विद्यार्थियों, अब हम चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र बिंदुसार के बारे में अध्ययन करेंगे। बिंदुसार का परिचय। चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था बिंदुसार, जिसने दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में मौर्य साम्राज्य की बागडोर संभाली। यूनानी लेखक बिंदुसार को अमित्रोचेडस कहते थे और स्ट्रेबो ने बिंदुसार को अलीट्रोकेड्स कहा है। फ्लीट ने बिंदुसार को अमित्रघात अर्थात शत्रुओं का वध करने वाला कहा है। प्रश्नों की कड़ी में अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेरह, बिंदुसार के समय तक्षशिला में हुए विद्रोह को शांत करने के लिए बिंदुसार ने किन्हें भेजा था? उत्तर, बिंदुसार ने पहले अशोक को भेजा, फिर अपने दूसरे पुत्र सुसीम को भेजा। अगला प्रश्न, बिंदुसार के समय तक्षशिला में हुए विद्रोह की जानकारी हमें किस पुस्तक से मिलती है? इतिहास में बिना साक्ष्य के हम बात नहीं करते हैं, तो हमें कौन सा साक्ष्य ये बात कहता है कि बिंदुसार के समय में तक्षशिला में विद्रोह हुआ? उत्तर, पुस्तक का नाम है दिव्यावदान। दिव्यावदान से हमें जानकारी मिलती है कि तक्षशिला में विद्रोह हुआ था। अगला प्रश्न, बिंदुसार के दरबार में आने वाले विदेशी राजदूतों के नाम बताइए। विद्यार्थियों, बिंदुसार के समय में दो विदेशी यात्री आए थे जिनके नाम इस प्रकार हैं। प्रथम, यूनानी शासक एंटियोकस प्रथम ने डायमेकस नामक राजदूत को भेजा और दूसरा मिस्र के राजा फिलाडेल्फस, जिन्हें टॉलमी द्वितीय भी कहा जाता है, ने डायोनीसस नामक राजदूत को भेजा। विद्यार्थियों, अब हम बिंदुसार के बाद अशोक का अध्ययन करेंगे। परिचय। बिंदुसार की मृत्यु के पश्चात बिंदुसार का पुत्र अशोक मौर्य साम्राज्य का शासक बना।
करीब चार वर्ष के सत्ता संघर्ष के बाद अशोक का विधिवत राज्याभिषेक करीब 269 दो ईसा पूर्व में हुआ। वैसे तो अशोक दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में ही शासक बन गया था, लेकिन चार वर्ष तक राज सिंहासन पर बैठने के युद्धों की वजह से वह अपना राज्याभिषेक नहीं करा पाया और दो सौ उनसत्तर ईसा पूर्व में उसने अपना राज्याभिषेक कराया। प्रश्न नंबर 16, अभिलेखों में अशोक को किस नाम से संबोधित किया गया है? अभिलेखों में अशोक को देवानाम प्रिय, देवानाम प्रियदर्शी एवं राजा के नाम से संबोधित किया गया है। प्रश्न नंबर 17, अशोक का नाम अशोक किस अभिलेख में मिलता है? उत्तर, अशोक का नाम अशोक मास्की व गुजरा अभिलेखों में मिलता है। प्रश्न नंबर 18, कलहन की राजतरंगिणी के अनुसार अशोक द्वारा बसाए गए नगरों के नाम बताइए। उत्तर, दो नगर बसाए थे। पहला, अशोक ने कश्मीर में वितस्ता नदी के किनारे श्रीनगर बसाया और दूसरा, नेपाल में ललित पतन नामक नगर की स्थापना की। प्रश्न नंबर 19, पितृव्रत शासन का सिद्धांत किस शासक ने दिया है? उत्तर, अशोक ने। प्रश्न नंबर 20, अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया? उत्तर, अशोक ने अपने अभिषेक के आठवें वर्ष में दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया। प्रश्न नंबर 21, अशोक के आक्रमण के समय कलिंग का राजा कौन था? उत्तर, नंदराज। प्रश्न नंबर 22, अशोक ने भेरी घोष के स्थान पर धम्मघोष की नीति कब अपनाई? उत्तर, कलिंग युद्ध के भीषण नरसंहार से द्रवित होकर अशोक ने युद्ध नीति का त्याग कर दिया। विद्यार्थियों, आज के पाठ्यक्रम में हम इतना ही पढ़ेंगे। अगली कक्षा में हम अशोक के धम्म के ऊपर चर्चा करेंगे और मौर्य प्रशासन पर चर्चा करेंगे। आपको डिस्क्रिप्शन और comment सेक्शन में आज का पाठ्यक्रम से संबंधित प्रश्न उत्तर का लिंक मिलेगा, जिसे आप अवश्य करिए। धन्यवाद।